इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कौन से ऐसे स्टॉक है जो हम next week के लिए लेके जा रहे हैं। तो इस लिस्ट में जो हमारा पहला स्टॉक है वो है नियोजन। अभी इसको मैं क्यों लेके जा रहा हूँ, एक बार सेटअप देख लेते हैं। तो आप इसमें देखिए यहाँ से एक अच्छी अपसाइड मिली, बाद में ये रजिस्टेंस लेके थोड़ा सा नीचे आए, बाद में कर दिया ब्रेकआउट, फिर से नीचे आया और जो पिछला रजिस्टेंस था वहीं सपोर्ट लेके अपर गया। अभी ये रजिस्टेंस हो गया तो ये वहाँ से नीचे आया, फिर से वहाँ गया, वहीं से नीचे आया और ये जब नीचे आ रहे तो देखो कंसोलिडेशन कर कर के नीचे आ रहे। तो इधर देखो कितना टाइम लिया नीचे आने में, फिर से एक अपसाइड मिली, बाद में इधर किया कंसोलिडेशन। अभी जो इसका रजिस्टेंस था इसका हो गया है ब्रेकआउट, तो एक अच्छी बॉडी कैंडल से इसका ब्रेकआउट हो गया और नॉर्मली हम इसमें रिटेस्ट सेटअप के लिए लेके जा रहे थे। इन फ्यूचर इस स्टॉक में आपको ये कैंडल का हाई ब्रेक होता हुआ दिखे, प्रॉपर सस्टेन होता हुआ दिखे तो आप वहां बाय कर सकते हो और अपना स्टॉप लॉस आप क्या है कि 810 के नीचे लगा सकते हो। और सिंपल सी बात है, अगर आप ट्रेड लेते हो और उसमें स्टॉप लॉस लगाते हो तो और बेटर चीज़ है। क्यों? क्योंकि अगर स्टॉप लॉस हिट हो गए तो जो हमने सोचा था वैसा नहीं हो रहा है, सो हम क्या है कि छोटा सा स्टॉप लॉस लेके निकल जाए। तो जो अपना स्टॉप लॉस है वो मेंटेन कीजिए, एंट्री कहाँ लेना है वो भी आपको पता होना चाहिए। तो ये जो हमारा नियोजन स्टॉक है इसको हम इसीलिए लेके जा रहे हैं क्योंकि यहाँ ये कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट हुआ है, इन सिंपल रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हुआ है। अभी ये रिटेस्ट करके अगर अपर जाता है तभी हम इसमें एंट्री लेंगे। अभी इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है अंबुजा सीमेंट। अभी इसमें हमारा सेटअप देख लेते हैं। तो आप इस स्टॉक को देखते हो तो देखो ये इसका ऑल टाइम हाई है, मतलब ये आगे भी रजिस्टेंस की तरह वर्क कर चुका है। तो आप इसमें देखिए एक बार यहाँ रजिस्टेंस लिया, दूसरी बार यहाँ रजिस्टेंस लिया और हाल फिलहाल ये यहाँ रजिस्टेंस लेके नीचे आ रहा है। अभी हम देखते हैं कि इसमें हमारी एंट्री कहाँ होगी। तो आपको ये जोन के आसपास अगर कोई भी बुलिशनेस देखने को मिलती है तो आप यहाँ से अपनी क्या है कि पोजीशन बना सकते हो। अभी बात कर लेते हैं कि मैं यहाँ से बुलिशनेस क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आप देखिए पिछला ये इसका रजिस्टेंस था, ये इसका रजिस्टेंस था, अभी इसको कर दिया ब्रेकआउट। अभी ब्रेकआउट कर दिया तो ऑल टाइम हाई से ये क्या किया, रजिस्टेंस लेके नीचे आया। तो इन सिंपल ये जो रजिस्टेंस था अभी ये सपोर्ट की तरह अगर यहाँ बिहेव करता है तभी हम इसमें एंट्री लेने। तो वहाँ देखो अगर कोई भी बुलिशनेस यहाँ मिलती है तो आप इसमें एंट्री ले सकते हो। और सिंपल सी बात है, यहाँ से अपर जाएगा तो ऑल टाइम हाई ब्रेक करेगा, तो उसमें अगर वॉल्यूम आएगा तो आपको एक अच्छा अपसाइड मूव देखने को मिल सकता है और आपको न्यू हाई भी देखने को मिल सकता है। तो जो हमारा अंबुजा सीमेंट है उसमें अगर क्या है कि ये जोन के आसपास अगर एंट्री मिलती है, मतलब बुलिशनेस मिलती है, तभी हमें एंट्री लेनी है। और स्टॉप लॉस हमारा जो लास्ट लो होगा, जहां से ये ऊपर गया और जिसका लास्ट लो होगा वही हमें अपना स्टॉप लॉस लगाना है। अभी इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है IIRTC। अभी इसको मैं क्यों लेके जा रहा हूँ, तो इसको जब हम लॉन्ग टर्म पे देखते हैं, मतलब बड़े चार्ट पे देखते हैं, तो आपको इसमें क्या है कि एक बहुत बड़ा कंसोलिडेशन दिखाई दे रहा है, क्योंकि बहुत टाइम से ये क्या है कि अपनी रेंज में ही फंसा हुआ है। तो इधर आप ट्रायंगल ड्रॉ कर सकते हो। तो इसमें देखिए बहुत टाइम इसने क्या किया, इधर एक कंसोलिडेशन किया, एक बार ड्राइंग लगा देते हैं हम। तो यहाँ कंसोलिडेशन किया, ब्रेक किया, फिर से नीचे आया, फिर से कंसोलिडेशन, फिर से अप।
तो जब हम इसको वन वीक पे देखेंगे तो आपको इसमें एक कंसोलिडेशन वाला ये पार्ट दिखाई देगा। तो इन सिंपल अगर इसका प्रॉपर अपसाइड ब्रेकआउट हो जाता है तभी हम इसमें एंट्री लेंगे। अगर आपको वेट करना है तो थोड़ा अपसाइड ब्रेकआउट हो जाने दो और इस पर अगर रिटेस्ट करके फिर से अपर साइड कोई जाने का साइन देता है तभी इसमें एंट्री लेंगे। तो इन सिंपल यहाँ एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल जैसी पैटर्न बनती हुई हमें दिख रही है। अगर इसका अपसाइड प्रॉपर ब्रेकआउट हो गया तभी हम इसमें एंट्री लेंगे। अभी इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है बालकृष्ण इंडस्ट्री। अभी इसको मैं क्यों लेके जा रहा हूँ, तो जब ये स्टॉक को आप देख रहे हो तो इसमें आपको एक अप ट्रेंड मिला। अप ट्रेंड मिलने के बाद आप देखिए इसमें क्या है कि ये एक लाइन पे सपोर्ट ले रहा है, मतलब ये और ये मैंने ज्वाइन करके एक लाइन बना दी। तो आप देखिए इधर एक सपोर्ट, इधर एक सपोर्ट, इधर एक सपोर्ट, और हाल फिलहाल ये लाइन के आसपास ही ट्रेड कर रहा है। और जब हम क्या है कि इसमें हॉरिजॉन्टल सपोर्ट की बात करते तो ये इसका रेजिस्टेंस था, ब्रेकआउट किया, नीचे आया, वहीं पे ये सपोर्ट लेके अपसाइड दी। अभी फिर से नीचे आ रहे तो वही सपोर्ट के आसपास ये ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। इन सिंपल ये स्टॉक अपने क्या है कि ट्रेंड लाइन के आसपास और सपोर्ट लाइन के आसपास ट्रेड होता हुआ दिख रहा है। तो इन फ्यूचर आपको यहाँ कोई भी बुलिशनेस देखने को मिले तो आप अपनी पोजीशन बना सकते हो और अपना टारगेट वन जेम टू और वन जेम थ्री के लिए जा सकते हो। स्टॉप लॉस अपना पिछला जो लो है वो अपना स्टॉप लॉस लेके जा सकते हो। तो ये चारों स्टॉक हम क्या है कि next week के लिए बाइंग के लिए लेके जा रहे हैं, कोई भी स्टॉक सेलिंग के लिए लेके नहीं जा रहे। अभी जो सभी वीडियो में मैं बोलता हूँ इस वीडियो में भी बोलूँगा कि यहाँ एक एनालिसिस शेयर की जा रही है। अगर आपको इसमें से कुछ भी आइडिया लगता है तो आप अपने risk management and money management के हिसाब से ट्रेड ले सकते हो। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। आप लाइक कमेंट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और ऐसे वीडियो आगे लेके आएंगे। सो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, गुड बाय, जय हिंद।